महात्मा गांधी ने कहा था कि राश्च्रिय वहवार में हिंदी को काम बिलाना देश की उन्नत्य के लिए आवश्यक है नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको वहां कुछ बातें बताने जाने हूँ जो हमारे देश में हर साल मनाई जाने वाले हिंदी दिवस के पीछे की कहानी है हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाई जाती है और यह दिन हमें राश्च्रिय भाशा हिंदी को समिर पित है इस दिन का चैन इसलिए क्या गय था क्योंकि 14 सितंबर 1949 को ही हिंदी को भारत की राश्च्रे भाशा का दर्जमिला था हिंदी दोस्का मुख्य उद्देश है और राश्च्रे भाशा के महत्व को सब की सामने लाना और इसके महत्व को बढ़ावा देना हिंदी हमारे देश की विविदता का हिस्सा है और इसकम है तो भारती समाज के लिए अत्य धिक है हिंदी की माद्यम से हम अपने विचारों भावनाओं और अभीवादनों को अधुति आधंग से व्यप्त करते हैं यह हमारी संस्कृतिक और भाषाई पहचान का हिस्सा है इसकी महदुपर्ण भूमिका है भातिली समाज के निर्माण में इस दिन के माध्यम से हम सभी को याद दिलाते हैं कि हिंदी भाषा हमारे एक्ता और अखंडिता के प्रतिक के रूप में हमारे बीच में है हमें इससे मर्थन देने चाहिए ताकि ये हमें हमेश्व गर्व महसूस करने का मौका दे सके इस विद्य के माध्यम से मैं आप सबसे अपील करती हूँ कि हम सब हिंदी की महदुपर्ण को समझे और इसे अपनी जीवन में एक महदुपूर्ण भूमिका दे हम सभी मिलकर इसे और मैं को पूर्ण बना सकते हैं और हम इसे बड़ावा भी दे सकते हैं हिंदी दोस्के मौके पर हम सब ही गुगर्व है कि हमारी राश्य भाशा हिंदी है और हम इसका समर्थन और प्रशंशा करते हैं जय हिंदी जय भारत